Good morning plus one class. Human digestive system के नेक्स्ट पार्ट Smallintestine के बारे में आज डिस्कस करेंगे। Smallintestine है जो वो डाइजेस्टिव सिस्टम का सबसे लॉन्गेस्ट पार्ट है। इसकी जो लेंथ है वो अप्रोक्स सिक्स मीटर्स तक रहेगी, ठीक है। अब इसके तीन मेजर पार्ट रहेंगे। Smallintestine है जो हमारी वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट जो पार्ट है वो क्या है? Duodenum. सेकंड जो पार्ट होगा Smallintestine का वो रहेगा jejunum और थर्ड पार्ट रहेगा ileum. इन तीन पार्ट से मिलके Smallintestine बनती है और लेंथ क्या रहेगी? अप्रोक्स सिक्स मीटर तक, ठीक है। अब सिक्स मीटर लेंथ है जो वो कैसे हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में फिट हुई है? Smallintestine है वो बहुत कोइल्ड स्ट्रक्चर है। कोइल्ड का मतलब क्या होता है? घुमावदार। इतनी घुमावदार होने की वजह से ही ये human digestive system में फिट हो पाई है। सबसे पहले बात करेंगे duodenum पार्ट की, जो कि फर्स्ट पार्ट रहेगा Smallintestine का। स्टमक के बाद फूड की एंट्री कहाँ होगी? Smallintestine में होगी ना। Smallintestine के कौन से पार्ट में होगी? Duodenum पार्ट में। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि स्टमक है जो उसके एंड पे एक मस्कुलर स्ट्रक्चर जिसको हम बोलते हैं स्फिंक्टर वो प्रेजेंट होगा और वो स्फिंक्टर किसमें ओपन होगा? Smallintestine के duodenum पार्ट में, ठीक है। Duodenum है जो वो एक यू शेप स्ट्रक्चर है, यू शेप जैसी दिखाई दे रही है आपको। प्लस इसमें कोई भी कॉइलिंग नहीं होगी, कहीं से भी ये घुमावदार नहीं है। जैसे ये वाला पार्ट देखो पूरा घुमावदार है ना, ये वाले पार्ट में ऐसी कॉइलिंग नहीं होगी। तो duodenum की शेप क्या है? यू शेप स्ट्रक्चर और किससे अटैच है? स्टमक के साथ अटैच है। किसकी हेल्प से? मस्कुलर स्फिंक्टर। यहाँ पे एक मस्कुलर सी स्ट्रक्चर रहेगी जिसको हम बोलेंगे स्फिंक्टर, जिसकी वजह से फूड की एंट्री duodenum पार्ट में होगी आफ्टर स्टमक, ठीक है। अब लीवर और पेनक्रियाज है जो वो duodenum में ओपन होंगे, ठीक है। कैसे ओपन होंगे? एक कॉमन डक्ट की हेल्प से। डक्ट का मतलब क्या होता है? एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिसका नाम क्या होगा? हिपैटोपेनक्रिएटिक एम्पुला, ठीक है। इस कॉमन डक्ट की हेल्प से लीवर और पेनक्रियाज इन दोनों की जो ट्यूब्स हैं वो duodenum पार्ट में एंट्री लेगी। देखो ये स्टमक है, स्टमक के ऊपर ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है ये हमारा लीवर, लीवर के दो लोब्स, दो सांचे प्रेजेंट हैं, ठीक है। और ये उसके पास क्या रहेगा? गोल ब्लैडर, जिसको हम अलग से डिस्कस करेंगे। फिर स्टमक के नीचे ये लीफ जैसी सी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, ये है पेनक्रियाज।
अब फूड को देखो, फूड स्टमक में था, स्टमक के बाद सीधा कहाँ गया? Smallintestine में आ गया। तो फूड ना तो कभी भी पेनक्रियाज में जाएगा और ना ही लीवर में जाएगा, डायरेक्ट किसमें जाएगा? स्टमक के बाद duodenum portion of small intestine में। लेकिन लीवर के पास भी जूस है और पेनक्रियाज के पास भी जूस है, तो लीवर और पेनक्रियाज दोनों के दोनों अपने जूसेस को फूड को कैसे प्रोवाइड करेंगे? With the help of duodenum. Liver अपनी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर से किसमें ओपन हो जाएगा? इस duodenum में ओपन हो जाएगा। और पेनक्रियाज को देखो, ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, इसकी हेल्प से किसमें ओपन हो रहा है? इस duodenum पोर्शन में हो रहा है। अब जो लीवर और पेनक्रियाज है, इन दोनों की जो डक्ट है, ये जो ट्यूब है, ये आपस में जुड़ी होगी, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? कॉमन हिपैटोपेनक्रिएटिक डक्ट। देखिए ये है लीवर, ठीक है, लीवर से ये जो ट्यूब दिखाई दे रही है ब्लैक कलर की, ये लीवर की ट्यूब है। ये जो पर्पल सी कलर में दिखाई दे रहा है, ब्लू कलर में, ये क्या है? पेनक्रियाज। और पेनक्रियाज से भी एक ट्यूब दिखाई दे रही होगी आपको, ये दोनों ट्यूब मिल गई है, ठीक है। इस मिलने को क्या बोलते हैं हम? हिपैटोपेनक्रिएटिक एम्पुला। एम्पुला का मतलब क्या होता है? एक स्वोलन सी स्ट्रक्चर, ठीक है, एक फुली हुई सी स्ट्रक्चर। जब दो ट्यूब आपस में जुड़ गई तो वो जो नई ट्यूब बनी वो थोड़ी बड़े साइज की बनेगी, तो उसको क्या बोलते हैं? एम्पुला। एम्पुला वर्ड कभी भी आप पढ़ रहे हो उसका मतलब क्या होता है? स्वोलन। क्या होगा? स्वोलन। स्वोलन का मतलब क्या होता है? फूला हुआ। तो ये एक स्वोलन स्ट्रक्चर रहेगी। और लीवर और पेनक्रियाज दोनों की डक्ट जुड़ के किसमें ओपन हो गई है? ये यू शेप स्ट्रक्चर क्या है? duodenum. तो इसमें ये ओपन हो जाएगी। और इस डक्ट का, ये जो अब डक्ट आई, इस डक्ट को क्या बोलोगे, इस ट्यूब को क्या बोलोगे? हिपैटोपेनक्रिएटिक डक्ट। और जहां पे ये जुड़े हैं उसको क्या बोल दोगे? हिपैटोपेनक्रिएटिक एम्पुला। समझ रहे हैं? जो नई ट्यूब बनेगी उसका नाम होगा हिपैटोपेनक्रिएटिक डक्ट, और जुड़ने का जो पॉइंट है उसको क्या बोल रहे हो? हिपैटोपेनक्रिएटिक एम्पुला। ओके, अब स्टमक का जो पार्ट यहाँ पे इस duodenum पोर्शन में ओपन हो रहा था, यहाँ पे एक स्फिंक्टर प्रेजेंट होगा, एक मस्कुलर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगी। उस स्फिंक्टर का नाम क्या होता है? पाइलोरिक स्फिंक्टर, जिसके बारे में हम लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो पाइलोरिक स्फिंक्टर की हेल्प से जो स्टमक है वो किसमें ओपन हो जाएगा? duodenum पोर्शन में ओपन हो जाएगा। अब जो duodenum है उसके पास लीफ जैसी शेप की vilii प्रेजेंट होती है। vilii का मतलब क्या है? Finger like structure. Villi क्या होती है? ये ऐसी फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होंगी, पूरी की पूरी Smallintestine में फिंगर लाइक स्ट्रक्चर हमें मिलेगी, ठीक है।
अब नेक्स्ट जो पार्ट हम डिस्कस कर रहे हैं वो क्या है, jejunum. Jejunum एक हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर, बहुत घुमावदार स्ट्रक्चर होगी। लेंथ कितनी हो सकती है, 2.4 मीटर तक हो सकती है। और ये मिडल पार्ट बनाएगी किसका, Smallintestine का। और इसके पास जो villi होगी वो कैसी होगी, टंग की शेप की, जो हमारी टंग की शेप होती है ना वैसी शेप की villi मिलेगी। देखो ये है jejunum पोर्शन, ये जो बहुत ज्यादा कोइलिंग तुम्हें दिखाई दे रही है यहाँ तक, ये पोर्शन सारा जो कोइल्ड है इसको क्या बोल देंगे हम, jejunum. उसके बाद इस पोर्शन के बाद ये जो सारी कोइलिंग इधर इधर वाली है इसको क्या बोलते हैं हम, ileum बोलेंगे, ठीक है। तो थर्ड पार्ट जो है क्या है हमारे पास, ileum, जो कि बहुत कोइल्ड स्ट्रक्चर है, लोअर पार्ट रहेगा, सबसे नीचे वाला पार्ट है Smallintestine का, और इसी की लेंथ क्या होती है, मैक्सिमम होती है, ठीक है। इसमें फिंगर लाइक villi प्रेजेंट होगी। villi का फंक्शन क्या होता है, Smallintestine के सरफेस एरिया को इंक्रीज करना, ताकि जो भी फूड डाइजेस्ट हुआ है वो कहाँ पे Smallintestine में एब्जॉर्ब किया जा सके, ठीक है। तो मेजर एब्जॉर्प्शन वो कहाँ पे होगी, jejunum और ileum में होगी, क्योंकि ये पार्ट क्या है, सबसे ज्यादा कोइल्ड है, इनका सरफेस एरिया बढ़ सकता है। duodenum में कोई भी कोइलिंग नहीं हो सक होती है। तो ये पार्ट क्या होता है, यू शेप स्ट्रक्चर थी ना, घुमावदार नहीं थी, तो इतना सरफेस एरिया इंक्रीज नहीं हुआ। तो ileum और jejunum ये जो दो पोर्शन है Smallintestine के, इसमें फूड की एब्जॉर्प्शन मैक्सिमम होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे Smallintestine की कैसे होगी। इंटरनल स्ट्रक्चर में क्या है, इनर सरफेस है जो Smallintestine के, उसके पास बहुत सारे फोल्डेड स्ट्रक्चर होती है जिनको आप villi बोलते हो। हर एक जो villi है उसकी जो सेल्स होती हैं वो कॉल्यूमनर सेल्स होती है। कॉल्यूमनर सेल का मतलब क्या होता है, ऐसी कॉलम शेप की लंबी लंबी सी सेल्स होंगी, ठीक है। और इनके पास क्या होगा, ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस होगी, उसके ऊपर कुछ माइक्रोविलाई भी प्रेजेंट होती हैं जो सरफेस एरिया को इंक्रीज करेंगी। ये एक villi की इंटरनल स्ट्रक्चर है। villi क्या है, एक फिंगर जैसी सी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है आपको, ठीक है। इस फिंगर जैसी सी स्ट्रक्चर के ऊपर ये ब्रश जैसी सी स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, जिनको क्या बोलोगे, माइक्रोविलाई। माइक्रोविलाई क्या होती है, villi से भी छोटी फिंगर लाइक स्ट्रक्चर जो कि कैसी अपीयरेंस देती है, एक ब्रश जैसी सी अपीयरेंस देती है, इनको क्या बोलेंगे, माइक्रोविलाई। ये एक villi की स्ट्रक्चर है, ऐसे ही बाकी जितनी भी villi सबकी स्ट्रक्चर यही रहेगी। अब villi में देखो ऑक्सीजन की सप्लाई तो देनी पड़ेगी ना, क्योंकि वहां पे भी क्या होगा, फूड का ब्रेकडाउन होगा, तो आर्टरी आएगी ऑक्सीजन लेके और फिर यहाँ से ही क्या होगा, वेन की फॉर्मेशन होगी। तो वेन क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को यहाँ से लेके जाएगी।
ठीक है, फिर आपको ये लैक्टियल दिखाई दे रही है। लैक्टियल भी क्या होती है, एक ब्लड वेसल होती है। ये वेसल होगी, किसकी वेसल होगी, लिम्फ की जो वेसल है, ठीक है, लिम्फ जिन ट्यूब्स में बह रहा है, जिन वेसल्स में बह रहा है, उसको क्या बोल रहे हैं हम, लैक्टियल। तो लैक्टियल वेसल भी यहाँ से अराइज होगी। जहां पे आर्टरीज, वेन्स और कैपिलरीज बनेगी वहां वहीं पे क्या बन जाएगी, लिम्फ की वेसल्स भी बन जाएगी। लिम्फ क्या होता है, जो कैपिलरीज से फ्लूइड नीचे बह गया था, एक्स्ट्रा फ्लूइड रिलीज हो गया था, उसको क्या बोलते थे हम, लिम्फ। अब लिम्फ क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें डब्ल्यूबीसी मिल रही है, प्लाज्मा है, तो उसको वापस से क्या किया जाएगा, हार्ट में पंप कर दिया जाएगा, हार्ट में वापस भेज दिया जाएगा। तो vilii की स्ट्रक्चर में क्या क्या है, एक आर्टरी आ रही है, आर्टरी आई तो कैपिलरी भी होगी, वेन भी होगी और लिम्फ की जो वेसल है, लैक्टियल वेसल, वो भी प्रेजेंट होगी। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है किसकी, Smallintestine की, vilii की। अब जो हमारी Smallintestine है उसमें कुछ वाइट वाइट से पैचेस बने हुए हैं, किसके, लिम्फोइड टिश्यू के। लिम्फोइड टिश्यू क्या है, लिम्फ है, जो लिम्फ वेसल्स हैं, वो जो सारी सेल्स हैं वो मिलके क्या बना देती है, लिम्फोइड टिश्यू बना देती हैं, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम की फॉर्मेशन करेंगे। ठीक है, लिम्फोइड टिश्यू क्या है, इम्यून सिस्टम की फॉर्मेशन करने वाले टिश्यू, और इनमें क्या रहेगा, लिम्फ की फॉर्मेशन रहती है। लिम्फोइड टिश्यू का एग्जाम्पल जैसे कि हमारा बोन मैरो हो गया, वहां पे भी क्या डब्ल्यूबीसी की फॉर्मेशन हो रही है, और लिम्फ जो लिम्फ नोड्स हैं, लिम्फ वेसल्स हैं, लिम्फ कैपिलरीज है, वो सब वहाँ पे प्रेजेंट होगी। ठीक है, तो हमारे इंटेस्टाइन में लिम्फोइड टिश्यू के कुछ पैचेस से वाइट कलर के पैचेस दिखे, जिनको क्या बोल दिया गया, पेयर्स पैचेस बोल दिया गया। और ये कहाँ पे होंगे, सब म्यूकोजा मेम्ब्रेन पे। सब म्यूकोजा मेम्ब्रेन क्या था, हमने स्मॉल, हमने जो हमारी एलिमेंट्री कैनाल थी उसके चार लेयर पड़ी थी, चार लेयर में जो थर्ड लेयर थी वो क्या थी, सब म्यूकोजा लेयर। उस सब म्यूकोजा लेयर में क्या प्रेजेंट होते हैं, पेयर्स पैचेस प्रेजेंट होते हैं। और जहां कहीं भी आपको लिम्फोइड वर्ड दिखाई दे रहा है, लिम्फ वेसल्स, ये सब क्या करते हैं, इम्यून सिस्टम को फॉर्मेशन करेंगे, इम्यून सिस्टम की फॉर्मेशन करेंगे। और यहाँ पे क्या होगा, बी लिम्फोसाइट्स की फॉर्मेशन होती है। ये बी लिम्फोसाइट्स क्या हैं, ये वो सेल्स हैं जो कि क्या करती हैं, एंटीबॉडीज की फॉर्मेशन करती हैं। ठीक है, अब Smallintestine है जो, इसमें दो ग्लैंड्स प्रेजेंट होंगे, एक होगा क्रिप्ट्स ऑफ लाइबरकुहन और एक होता है ब्रूनर्स ग्लैंड। ठीक है, ब्रूनर्स ग्लैंड क्या करेगा, कुछ एल्कलाइन सब्सटेंसेस को सिक्रीट करेगा। ठीक है, और ये क्या करेगा, म्यूकस को सिक्रीट करता है। आपको इन दोनों ग्लैंड्स के बारे में जस्ट इतना ही रिमेंबर रखना है। ठीक है, तो Smallintestine में क्या है, एक तो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर जिनको vilii बोला गया, vilii के सरफेस पे माइक्रोविलाई मिली। फिर Smallintestine में व्हाइट पैचेस मिले जो कि लिम्फोइड सिस्टम से मिलके बने थे। लिम्फोइड मतलब हमें इम्यून सिस्टम प्रोवाइड करेगा। इन पैचेस को क्या बोला गया, पेयर्स पैचेस। Smallintestine में दो ग्लैंड्स भी मिले, क्रिप्ट्स ऑफ लाइबरकुहन और Brunner's gland. Brunner gland alkaline secretion देगा, क्योंकि फूड जो है ना स्टमक से वो कैसा एसिडिक फूड है, तो उसको एल्कलाइन बनाने में हेल्प करेगा। और क्रिप्ट्स ऑफ लाइबरकुहन, ये जो ग्लैंड है ये म्यूकस और कुछ एंजाइम्स की सिक्रीशन करेगा। ठीक है, तो ये Small Intestine का पोर्शन था। नेक्स्ट वीडियो में हम लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके।